पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि हम इंसान प्रकृति के इकोसिस्टम में सबसे टॉप पर कैसे पहुँचे। इस वीडियो में हम इतिहास के तीन सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों का जवाब समझेंगे। फर्स्ट, फायर या आग के आविष्कार ने हम इंसानों के टॉप पोजीशन पर पहुँचने का रास्ता आसान कैसे कर दिया? सेकंड, आज दुनिया भर में जितने भी इंसान जिंदा है, क्या वो प्योर SAPIENS है और या फिर वो SAPIENS और इंसानों की दूसरी प्रजातियों का मिश्रण है? थर्ड और लास्ट, इंसानों की दूसरी स्पीसीज विलुप्त कैसे हो गई? क्या हम होमो SAPIENS ने अपने भाइयों को मार दिया या किसी और वजह से इस पृथ्वी पर उनका नामो निशान मिट गया? सो हेलो दोस्तों, ये SAPIENS सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। इस सीरीज़ में आपको humanhistory से रिलेटेड ऐसी इंटरेस्टिंग और चौंकाने वाली बातें जानने को मिलेगी जो नॉर्मली हमारे एजुकेशन सिस्टम में पढ़ाई नहीं जाती। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। हम इंसानों के टॉप पोजीशन पर पहुंचने में सबसे महत्वपूर्ण स्टेप्स में से एक था आग का आविष्कार। इंसानों की कुछ स्पीसीज ने आठ लाख साल पहले से ही कभी-कभी आग का यूज़ किया होगा, पर लगभग तीन लाख साल पहले से होमो इरेक्टस, होमो निएंडरथाल्स और हम होमो SAPIENS के पूर्वज डेली बेसिस पर आग का यूज़ करने लगे थे। अब इंसानों के पास रोशनी और गर्मी का भरोसेमंद सोर्स था और लॉयंस के खिलाफ एक खतरनाक हथियार भी। इसके कुछ समय बाद ही इंसानों ने अपने पड़ोस में आग लगाना शुरू कर दिया। सावधानी से लगाई गई आग बंजर झाड़ियों को शिकार से भरे घास के मैदानों में बदल सकती थी। इसके अलावा एक बार आग बुझने के बाद स्टोन एज इंसान उस जगह से जले हुए जानवर, नट्स और ट्यूबर्स को इकट्ठा कर लेते थे। पर आग की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी खाना पकाना। ऐसा भोजन जैसे हम इंसान नेचुरल फॉर्म्स में डाइजेस्ट नहीं कर सकते थे, जैसे चावल, गेहूं और आलू। कुकिंग की वजह से ये सब हमारे भोजन का सबसे मुख्य आहार बन गए। आग ने ना केवल खाने की केमिस्ट्री बदली वरन बायोलॉजी भी। खाना पकाने से खाने में मौजूद कीटाणु और पैरासाइट्स भी मर जाते थे। अब मनुष्यों के लिए अपने फेवरेट खाद्य पदार्थ जैसे फ्रूट्स, नट्स, कीड़े और मांस को पचाना और ईजी हो गया। जहां चिंपैंजी को कच्चे भोजन को चबाने में रोज़ पाँच घंटे लग जाते थे, वहीं पका हुआ भोजन खाने वाले हम इंसानों के लिए एक घंटा ही काफ़ी था। खाना पकाने के आगमन ने मनुष्यों को अधिक प्रकार के भोजन खाने, खाने में कम समय लगाने और छोटे दांतों और छोटे आंतों के साथ काम चलाने में सक्षम बना दिया। कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि खाना पकाने के आगमन, मान, मानव आंतों के ट्रैक के छोटा होने और ह्यूमन ब्रेन के विकास के बीच सीधा संबंध है। चूँकि लंबी आंत और बड़ा ब्रेन दोनों ही बड़े पैमाने पर एनर्जी कंज्यूमर्स है, इसलिए दोनों का एक साथ होना मुश्किल है। आंतों को छोटा करके और उनकी एनर्जी कॉस्ट को कम करके खाना पकाने ने अनजाने में ही निएंडरथाल और SAPIENS के विशालकाय ब्रेन के लिए दरवाज़ा खोल दिया।
एक इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि आग ने हम मनुष्यों और अन्य जानवरों के बीच पहली महत्वपूर्ण खाई भी खोली। लगभग सभी जानवरों की शक्ति उनके शरीर पर निर्भर करती है, जैसे उनके मांसपेशियों की ताकत, उनके दांतों का आकार, उनके पंखों की चौड़ाई। हालांकि वे हवाओं और धाराओं का यूज कर सकते हैं, लेकिन वे इन नेचुरल फोर्सेस को कंट्रोल करने में असमर्थ है और हमेशा अपने फिजिकल डिज़ाइन की लिमिट से कंट्रोल रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, चील ज़मीन से उठने वाले थर्मल कॉलम्स की पहचान कर सकते हैं और अपने विशाल पंख फैलाकर गर्म हवा से खुद को ऊपर की ओर उठा लेते। फिर भी चील थर्मल कॉलम्स की लोकेशन को कंट्रोल नहीं कर सकते और उनकी मैक्सिमम वहन कैपेसिटी उनकी पंखों के फैलाव के समानुपाती होती है। जब ह्यूमंस ने आग को पालतू बनाया तो उन्होंने एक बहुत ही आज्ञाकारी और पोटेंशियली अनलिमिटेड फोर्स पर कंट्रोल कर लिया। चील के विपरीत हम मनुष्य चुन सकते थे कि कब और कहाँ आग लगानी है और हम किसी भी काम के लिए आग का उपयोग करने में सक्षम थे। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि आग की पावर हम इंसानों की बॉडी की रूप, संरचना या शक्ति तक सीमित नहीं थी। एक अकेली महिला भी आग के सहारे कुछ ही घंटों में पूरे जंगल को जला सकती थी। एक तरह से आग का पालतू बनाया जाना अपने आप में भविष्य में होने वाली तबाही का संकेत था। पर आग के इतने बेनिफिट्स के बावजूद भी एक लाख पचास हज़ार साल पहले के मनुष्य अभी भी सीमांत प्राणी थे। वे अब लोयंस को डराकर भगा सकते थे, ठंडी रात में खुद को गर्म कर सकते थे और कभी-कभी जंगल को जला सकते थे। फिर भी सभी स्पीशीज़ को मिलाकर अभी भी मनुष्य संख्या में शायद दस लाख से भी ज़्यादा नहीं थे, जो कि इकोलॉजिकल रडार पर एक छोटी सी बिंदी मात्र थी। हमारी अपनी प्रजाति होमो SAPIENS पहले से ही वर्ल्ड स्टेज पर आ चुकी थी, लेकिन अभी तक हम अफ्रीका में अपने काम से ही काम रख रहे थे। हम एग्जैक्टली ये नहीं जानते कि होमो SAPIENS के रूप में क्लासीफाई की जाने वाले जानवर पहली बार मनुष्यों की किसी पुरानी प्रजाति से कब और कहाँ इवोल्व हुए, लेकिन ज़्यादातर साइंटिस्ट इस बात पर एग्री है कि एक लाख पचास हज़ार साल पहले पूर्वी अफ्रीका में मनुष्यों की एक ऐसी पॉपुलेशन थी जो बिल्कुल हमारे जैसी दिखती थी, हम होमो SAPIENS जैसी। अगर उनमें से कोई इंसान मॉडर्न मुर्दा घर में मिल जाए तो लोकल रोग विज्ञानी को कुछ भी अजीब नहीं लगेगा। अग्नि की कृपा के कारण उन इंसानों के दांत और जबड़े उनके पूर्वजों की तुलना में छोटे थे, जबकि उनका ब्रेन बहुत बड़ा था, जो कि हमारे ब्रेन के बराबर था। साइंटिस्ट इस बात पर भी एग्री है कि लगभग सत्तर हज़ार साल पहले होमो SAPIENS ईस्ट अफ्रीका से अरबियन पेनिनसुला में फैल गए और वहाँ से उन्होंने जल्दी ही पूरे यूरेशियाई लैंडमास पर कब्जा कर लिया। जब होमो SAPIENS अरब में आए तो यूरेशिया के अधिकांश हिस्सों में पहले से ही इंसानों की दूसरी प्रजातियां बसी हुई थी, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो फिर उनका क्या हुआ? इस सवाल पर दो परस्पर ऑपोजिट थ्योरी दी जाती है।
फर्स्ट, इंटरब्रीडिंग थ्योरी। ये थ्योरी अट्रैक्शन, सेक्स और मेलजोल की कहानी है। इस थ्योरी के अनुसार जैसे जैसे अफ्रीकी अप्रवासी दुनिया भर में फैलते गए, उन्होंने दूसरी मानव प्रजातियों के साथ सेक्सुअल रिलेशंस बनाए और आज के लोग इसी इंटरब्रीडिंग का परिणाम है। उदाहरण के लिए जब SAPIENS मिडल ईस्ट और यूरोप पहुँचे तो उनका सामना निएंडरथाल से हुआ। ये इंसान SAPIENS से ज़्यादा शक्तिशाली थे, उनके दिमाग भी बड़े थे और वे ठंडे मौसम में बेहतर रूप से अडेप्टेड थे। वे टूल्स और फायर का यूज़ करते थे, अच्छे शिकारी थे और जाहिर तौर पर अपने बीमार और कमज़ोर लोगों की देखभाल किया करते थे। आर्कियोलॉजिस्ट को उन निएंडरथाल इंसानों की हड्डियां मिली है जो कई सालों तक सीवियर फिजिकल विकलांगता के साथ भी जीवित रहे। ये इस बात का सबूत है कि उनके रिलेटिव्स द्वारा उनकी देखभाल की जाती थी। अक्सर कार्टूनों में निएंडरथाल को क्रूर और मूर्ख केव पीपल के रूप में दिखाया जाता है, लेकिन हाल की एविडेंसेस ने उनकी छवि बदल दी है। इंटरब्रीडिंग थ्योरी के अनुसार जब SAPIENS निएंडरथाल इलाके में फैल गए तब SAPIENS ने निएंडरथाल के साथ सेक्सुअल रिलेशंस बनाए, जब तक कि दोनों स्पीशीज़ एक दूसरे में विलीन नहीं हो गई। पर अगर ऐसा है तो आज के यूरेशियन प्योर SAPIENS नहीं है, वे SAPIENS और निएंडरथाल का मिक्सचर है। इसी तरह जब SAPIENS ईस्ट एशिया पहुंचे तो उन्होंने होमो इरेक्टस के साथ सेक्स किया, इसलिए चाइनीज़ और कोरियाई लोग SAPIENS और इरेक्टस का मिश्रण है। दूसरी थ्योरी का नाम है रिप्लेसमेंट थ्योरी, जो कि ओपोजिट व्यू पॉइंट पर एक बहुत ही अलग कहानी बताती है, असंगति, घृणा और शायद नरसंहार की कहानी। इस थ्योरी के अनुसार SAPIENS और अन्य ह्यूमन स्पीसीज की शारीरिक संरचना अलग-अलग थी और यहाँ तक कि उनकी सेक्स की आदतें और शरीर की गंध भी। उनमें एक दूसरे के प्रति बहुत कम सेक्सुअल इंटरेस्ट रहा होगा। सो अगर निएंडरथाल का मजनू और SAPIENS की लेला प्यार में पड़ भी गए तो भी वे फर्टाइल बच्चे पैदा नहीं कर सकते थे, क्योंकि दोनों स्पीसीज को अलग करने वाली जेनेटिक खाई पहले से ही बहुत गहरी थी। इसलिए दोनों पॉपुलेशंस पूरी तरह से अलग रही और जब निएंडरथाल मर गए या फिर मारे गए तो उनके जीन्स भी उनके साथ मर गए। इस थ्योरी के अनुसार SAPIENS ने दूसरी ह्यूमन स्पीसीज के साथ बिना मर्ज हुए उनको रिप्लेस कर दिया। इफ़ ये थ्योरी सही है तो सभी समकालीन इंसानों की जीनियोलॉजी का पता लगाया जा सकता है, स्पेशली सत्तर हज़ार साल पहले पूर्वी अफ्रीका से। सो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग हम सभी प्योर SAPIENS हैं। इन दोनों थ्योरीज की डिबेट पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। एवोल्यूशन की नज़र से देखें तो सत्तर हज़ार साल एक तरह से महज छोटा सा इंटरवल है। यदि रिप्लेसमेंट थ्योरी सही है तो सभी लिविंग ह्यूमंस में लगभग एक समान जेनेटिक कंटेंट होगा और उनके बीच रेशियल डिफरेंसेस नगण्य हो जाएंगे। लेकिन यदि इंटरब्रीडिंग थ्योरी सही है तो अफ्रीकी, यूरोपीय और एशियाई लोगों के बीच जेनेटिक अंतर हो सकते हैं जो सैकड़ों हजारों साल पहले से है। पर यह बात पॉलिटिकल एटम बम है जो एक्सप्लोजिव रेशियल थ्योरीज के लिए कंटेंट दे सकता है। शायद आपको पता होगा कि इसी थ्योरी की आड़ में हिटलर ने यहूदियों पर इतने जुल्म ढाए थे।
हाल के डिकेट्स में रिप्लेसमेंट सिद्धांत इस एरिया में ज़्यादा वैलिड माना गया है। इसका आर्कियोलॉजिकल सपोर्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और इम्पोर्टेंट बात कि ये पॉलिटिकली ज़्यादा सही थी, क्योंकि साइंटिस्ट को आज के इंसानों के बीच जेनेटिक डाइवर्सिटी का दावा करके नस्लवाद नामक पेंडोरा के बॉक्स को खोलने की कोई भी इच्छा नहीं थी। लेकिन 2010 में ये खेल समाप्त हो गया, जब चार साल की मेहनत के बाद निएंडरथाल जीनोम को मैप करने के परिणाम पब्लिश्ड हुए। साइंटिस्ट जीवाश्मों से पर्याप्त मात्रा में निएंडरथाल डीएनए को एकत्र करने में कैपेबल थे, ताकि समकालीन मनुष्यों के डीएनए के साथ उनकी व्यापक तुलना की जा सके। इन रिजल्ट्स ने पूरी वैज्ञानिक कम्युनिटी को चौंका दिया, क्योंकि इस रिजल्ट से ये पता चला कि मिडिल ईस्ट और यूरोप में रहने वाले आज के लोगों में एक से चार प्रतिशत निएंडरथाल डीएनए। ये बहुत बड़ी क्वांटिटी नहीं है, लेकिन ये फैक्ट अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा दूसरा झटका कई महीनों बाद लगा, जब डेनिसोवा से मिली जीवाश्म उंगली से निकाले गए डीएनए को मैप किया गया। रिजल्ट्स ने साबित कर दिया कि आधुनिक मेलानेशियन और आदिवासी ऑस्ट्रेलियाई लोगों की डीएनए का छः प्रतिशत तक डीएनए डेनिसोवन डीएनए। और ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि अभी रिसर्च चल रही है जो कि इन निष्कर्षों को या तो मजबूत और या फिर बदल सकती है। पर अगर अब तक की परिणाम वैलिड है तो इंटरब्रीडिंग थ्योरी के सपोर्टर्स ने कम से कम कुछ चीज़ें सही कही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रिप्लेसमेंट सिद्धांत पूरी तरह से गलत है। चूँकि निएंडरथाल और डेनिसोवन्स ने हमारे आज के जीनोम में डीएनए की बहुत कम मात्रा का योगदान दिया है, इसलिए SAPIENS और अन्य ह्यूमन स्पीसीज के बीच मर्ज या विलय की बात करना इम्पॉसिबल है। यद्यपि उन स्पीसीज के बीच डिफरेंस इतना बड़ा नहीं था कि वे सेक्सुअल रिलेशंस को पूरी तरह से रोक सके, लेकिन ये डिफरेंस इतना ज़रूर था कि इसकी वजह से अलग अलग ह्यूमन स्पीसीज के लोगों में सेक्सुअल रिलेशंस रेयर थे। तो फिर हम SAPIENS, निएंडरथाल और डेनिसोवन्स के बायोलॉजिकल संबंधों को कैसे समझे? क्लियरली वे घोड़े और गधे की तरह पूरी तरह से अलग अलग प्रजातियां तो नहीं थी। दूसरी ओर वे बुलडॉग और स्पेनियल कुत्तों की तरह एक ही स्पीसीज की अलग अलग आबादी भी नहीं थी। बायोलॉजिकल रियलिटी सफ़ेद और काले की तरह नहीं होती, वो ग्रे टाइप होती है। मीन उसमें कुछ सफ़ेद के अंश भी होते हैं तो कुछ काले के भी। घोड़े और गधे जैसी एक ही पूर्वज से इवोल्व होने वाली हर दो स्पीसीज एक टाइम में एक ही स्पीसीज की दो आबादी थी, जैसे बुलडॉग और स्पेनियल कुत्ते। एक टाइम ऐसा भी रहा होगा जब दोनों आबादी पहले से ही एक दूसरे से काफ़ी अलग होने के बावजूद भी दुर्लभ अवसरों पर सेक्स करने और फर्टाइल संतान पैदा करने में कैपेबल थी। फिर एक और जेनेटिक परिवर्तन हुआ होगा जिसने इस अंतिम जोड़ने वाले धागे को भी काट दिया और वे दोनों अपनी अलग अलग विकासवादी राह पर चले गए। ऐसा लगता है कि लगभग पचास हज़ार साल पहले SAPIENS, निएंडरथाल और डेनिसोवन्स भी उस बॉर्डर पॉइंट पर थे। वे ऑलमोस्ट अलग प्रजातियां थी, पर हंड्रेड परसेंट नहीं। जैसा कि हम अगले वीडियो में देखेंगे, SAPIENS पहले से ही निएंडरथाल और डेनिसोवन्स से बहुत अलग थे, न केवल उनके जेनेटिक कोड और फिजिकल क्वालिटीज़ में, बल्कि उनकी कॉग्निटिव और सामाजिक क्षमताओं में भी।
लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि एक SAPIENS और एक निएंडरथाल के लिए एक फर्टाइल बच्चा पैदा करना अभी भी संभव था, पर दुर्लभ अवसरों पर। इसलिए आबादी का विलय तो नहीं हुआ, लेकिन कुछ सौभाग्यशाली निएंडरथाल जीन्स ने SAPIENS एक्सप्रेस की सवारी ज़रूर की थी। ये अपने आप में परेशान करने वाली बात है और शायद रोमांचकारी भी कि हम SAPIENS एक टाइम में एक अलग स्पीसीज के जानवर के साथ सेक्स भी कर सकते थे और साथ में बच्चे भी पैदा कर सकते थे। लेकिन अगर निएंडरथाल, डेनिसोवन और दूसरी ह्यूमन स्पीसीज SAPIENS के साथ मर्ज नहीं हुई तो वे गायब क्यों हो गए? एक पॉसिबिलिटी ये है कि हम होमो SAPIENS ने उन्हें विलुप्त होने के लिए मजबूर किया। सपोज करो कि SAPIENS का एक समूह बाल्कन घाटी में पहुंचता है, जहां निएंडरथाल्स सैकड़ों हजारों सालों से रह रहे थे। SAPIENS ने हिरणों का शिकार करना, नट्स और जामुन को इकट्ठा करना शुरू कर दिया, जो निएंडरथाल का ट्रेडिशनल भोजन था। बेटर टेक्नोलॉजी और सुपीरियर सामाजिक स्किल्स के कारण SAPIENS बेहतर शिकारी और संग्राहक थे, इसलिए वो ज़्यादा संख्या में फैलते गए। कम संसाधन वाले निएंडरथाल्स को खुद का पेट भरने में बहुत मुश्किल हो रही थी, सो उनकी आबादी कम हो गई और वे धीरे धीरे मर गए, शायद एक या दो सदस्यों को छोड़कर जो अपने SAPIENS पड़ोसियों में शामिल हो गए। एक और पॉसिबिलिटी ये भी है कि संसाधनों के लिए कंपटीशन वॉयलेंस और नरसंहार में बदल गया। सहिष्णुता या टॉलरेंस SAPIENS के खून में ना थी और ना है। इवन आज के टाइम में भी स्किन के कलर, बोली, जाति या धर्म में एक छोटा सा डिफरेंस SAPIENS के एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप को ख़त्म करने के लिए इनफ मोटिवेशन है। तो आपको क्या लगता है, प्राचीन SAPIENS जो कि हमारे अपने ही पूर्वज थे, एक पूरी तरह से अलग ह्यूमन स्पीसीज के प्रति अधिक टॉलरेंट होते? इस बात की संभावना बहुत है कि जब SAPIENS ने निएंडरथाल का सामना किया तो इसका परिणाम HISTORY में पहला और सबसे महत्वपूर्ण जातीय सफाई अभियान था। जो भी हो गया उसको तो बदला नहीं जा सकता, पर निएंडरथाल और अदर ह्यूमन स्पीसीज HISTORY के सबसे बड़े क्या होता अगर सवालों में से एक है। इमेजिन करो कि अगर निएंडरथाल या डेनिसोवन हम होमो SAPIENS के साथ अभी तक जीवित रहते तो चीज़ें कैसी होती, जहाँ पर कई अलग अलग मानव प्रजातियाँ एक साथ रहती हो, ऐसे संसार में किस तरह की संस्कृतियाँ, समाज और राजनीतिक संरचनाएं बनी होती। फॉर एग्जाम्पल, धार्मिक आस्थाएं किस तरह से उभरती। क्या ईसाइयों की जेनेसिस बुक ने ये घोषित किया होता कि निएंडरथाल आदम और ईव से उत्पन्न हुए? क्या ईसा मसीह डेनिसोवन्स के पापों के लिए सूली चढ़ गए होते? और क्या कुरान ने अच्छे मनुष्यों के लिए जन्नत में सिटी रिजर्व की होती, चाहे उनकी स्पीसीज कुछ भी हो? क्या निएंडरथाल रोमन सेनाओं में या इंपीरियल चाइना की विशाल नौकरशाही में सेवा करने में कैपेबल होते? क्या अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस ये घोषणा करता कि होमोजेनस के सभी लोग समान हैं? और क्या कार्ल मार्क्स ने इंसानों की सभी प्रजातियों के श्रमिकों को एकजुट होने का ऐलान किया होता?
पिछले दस हज़ार वर्षों में हम होमो SAPIENS एकमात्र ह्यूमन स्पीसीज होने के इतने आदी हो गए हैं ना कि हमारे लिए किसी और संभावना की कल्पना करना भी मुश्किल है। हमारे भाई बहनों के ना होने के कारण ये कल्पना करना और आसान हो जाता है कि हम इस सृष्टि के प्रतीक है और हम में और बाकी जानवरों में बहुत फ़र्क है। जब चार्ल्स डार्विन ने ये संकेत दिया था कि होमो SAPIENS भी एक और तरह का जानवर है तो लोग आग बबूला हो गए थे। आज भी कई लोग इस फैक्ट पर भरोसा करने से इनकार करते हैं। अगर निएंडरथाल बच गए होते तो क्या हम अभी भी खुद को एक विशेष प्राणी मानते? शायद यही वजह है कि हमारे पूर्वजों ने निएंडरथाल को हमेशा हमेशा के लिए निपटा दिया। हमारे पूर्वजों के लिए काफ़ी सारी समानताओं की वजह से निएंडरथाल को इग्नोर कर पाना मुश्किल था, लेकिन वे लोग इतने अलग भी दिखते थे कि उनको बर्दाश्त कर पाना और ज़्यादा मुश्किल था। चाहे SAPIENS को दोषी ठहराया जाए या नहीं, पर यह बात सच है कि जैसे ही SAPIENS किसी नए स्थान पर पहुँचे वहाँ की मूल आबादी विलुप्त हो गई। होमो सोलोएंसिस के अंतिम अवशेष लगभग पचास हज़ार साल पहले के हैं। होमो डेनिसोवा उसके तुरंत बाद गायब हो गया। निएंडरथाल लगभग तीस हज़ार साल पहले विलुप्त हो गए थे। आखिरी बोने इंसान लगभग बारह हज़ार साल पहले फ्लोरेस आइलैंड से एक्सटिंक्ट हो गए थे। वे अपने पीछे कुछ हड्डियाँ, स्टोन टूल्स, हमारे डीएनए में कुछ जीन्स और बहुत सारे अनएंसवर्ड प्रश्न छोड़ गए। वे अपने पीछे होमो SAPIENS आखिरी ह्यूमन स्पीसीज भी छोड़ गए। तो एक नेचुरल क्वेश्चन ये उठता है कि हम होमो SAPIENS की सफलता का राज क्या था? हम इतने दूर और इकोलॉजिकल रूप से अलग अलग जगहों में इतनी तेज़ी से कैसे बस गए? हमने बाकी सभी ह्यूमन स्पीसीज को गुमनामी के अंधेरे में कैसे धकेल दिया? इवन स्ट्रॉन्ग, बुद्धिमान और ठंड से बचने वाले निएंडरथाल भी हमारे हमले से बच क्यों नहीं पाए? इन सवालों की डिबेट अभी भी जारी है। सबसे अच्छा उत्तर वही है जिसके बिना ये डिबेट होती नहीं। होमो SAPIENS ने अपनी यूनिक भाषा या लैंग्वेज की बदौलत दुनिया पर विजय प्राप्त की। तो सवाल ये है कि हमारी लैंग्वेज में ऐसा क्या था जिसके बिना हम इस पृथ्वी को जीत नहीं पाते, और हमारी लैंग्वेज दूसरे जानवरों की लैंग्वेज से अलग कैसे है? इन्हें हम समझेंगे अगले वीडियो में। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and share because it motivates a lot. Stay tune भाई लोगों, मिलते हैं इस सीरीज़ के अगले वीडियो में।